नमस्कार दोस्तों, मैं Sujeet Kumar Singh advance Excel training centre से आपका स्वागत करता हूं हमारे इस YouTube video tutorial में, जहां आप सीखते हैं कंप्लीट एडवांस Excel. तो दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं एरे फॉर्मूला में यूज की जाने वाले सम और Sumproduct के बारे में। सबसे पहले जानिए कि सम तो आप पता ही है, सम किसी को सिखाने की जरूरत नहीं है कि सम फॉर्मूला क्या करता है। हाँ, प्रोडक्ट फॉर्मूले पे आप लोगों का दिक्कत होगा कि हाँ प्रोडक्ट फॉर्मूला क्या करता है। तो प्रोडक्ट फॉर्मूला का यूज है मल्टीप्लाई। जी हाँ, प्रोडक्ट फॉर्मूला होता है जो कि है मल्टीप्लाई। अब प्रोडक्ट फॉर्मूला हमने क्यों बताया? क्योंकि Sumproduct जो है, सम और प्रोडक्ट दो फॉर्मूले को मिक्सअप से बना हुआ है। तो सम क्या करता है? सम करता है, प्रोडक्ट क्या करता है? मल्टीप्लाई करता है। जैसे रिजल्ट आ रहा है, इसने क्या किया है, 98 multiply by 58 multiply by 65 multiply by 65, इसने आपस में मल्टीप्लाई किया हुआ है। अब Sumproduct क्या होता है, पहले Sumproduct के बारे में जान लेते हैं। अगर हम विदाउट एरे की बात करें तो Sumproduct का ये होता है सम विथ प्रोडक्ट, मतलब कि मल्टीप्लाई करके सम करना। जैसे मेरे पास देखिए यहाँ पे क्वांटिटी है और यहाँ पे एमआरपी है, मुझे इनका टोटल अमाउंट निकालना है। तो अगर हम Sumproduct यूज ना करेंगे तो क्या होगा, तो उस केस में क्या होगा कि हमारा यहाँ पे आपस में पहले इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा नीचे तक ड्रैग करके, और फिर यहाँ टोटल हम इक्वल टू सम करके टोटल निकालेंगे। ये थोड़ा सा लेंदी प्रोसेस हो गया, इसके लिए हमें एक एक्स्ट्रा कॉलम भी रखना पड़ा। लेकिन मुझे कई केसेस में हमें इस तरह की कैलकुलेशन नहीं करना, हमें यहाँ सिंगल सेल पे कैलकुलेट करना है। तो सिंगल सेल पे कैलकुलेट करने के लिए दो चीजें हैं। एक तो आप एरे यूज करें। एरे कैसे? इक्वल सम, आपने क्या किया, quantity multiply by MRP, quantity multiply by MRP, और फिर कंट्रोल शिफ्ट एंटर प्रेस करेंगे तो रिजल्ट आएगा, कंट्रोल शिफ्ट एंटर। या एरे फॉर्मूले के कुछ एडवांटेज है तो कुछ डिसएडवांटेज भी है। तो यहाँ पे आप एरे यूज ना करना चाहे तो Sumproduct यूज कर सकते हैं। Sumproduct हमने इसको सिलेक्ट किया, कॉमा इसको सिलेक्ट किया, तो हमने इनके बीच में किसी तरह का सिंबल नहीं दिया है तो ऑटोमेटिकली दोनों को मल्टीप्लाई कर देगा और रिजल्ट आपके सामने है। Sumproduct, सम भी कर दिया और प्रोडक्ट भी कर दिया। अब एरे का क्या यूज होता है इसमें, Sumproduct एरे में क्या यूज ये देता है, बेनिफिट देता है। तो कभी कभी क्या होता है, जैसे कि मान लीजिए ना कि मुझे ये हमारा अमाउंट है, ये हमारा अमाउंट है, तो क्वांटिटी हमने इतना दिया और एमआरपी हमने इतना दिया।
ये हमारा MRP। तो मान लीजिए कि 98 पीस हमने 78 के हिसाब से बेची है, तो मुझे इसका क्या करना है, इसका क्वांटिटी निकालना है कि आखिर में टोटल क्वांटिटी कितनी बिकी। तो जनरली क्या करेंगे, अमाउंट को डिवाइड करेंगे किससे, 78 से, तो पता चल जाएगा कि इतनी क्वांटिटी बेची। तो इसी काम को मैं यहाँ करना चाहता हूँ, तो यहाँ पे हम Sumproduct ले सकते हैं। अब कुछ बोलेंगे कि Sumproduct तो मल्टीप्लाई किया था, लेकिन मल्टीप्लाई हमने कोई सिंबल नहीं दिया तो मल्टीप्लाई किया था, अदरवाइज आप सिंपल इसको सिलेक्ट कीजिए, डिवाइड बाय इसको सिलेक्ट कर लीजिए और यहाँ पे आप कंट्रोल शिफ्ट एंटर प्रेस करें। जी हाँ, कंट्रोल शिफ्ट एंटर, आपके सामने रिजल्ट आ जाएगा। तो इसी तरीके से आप माइनस, हर मैथमेटिकल ऑपरेटर जो भी होता है वो सारा मैथमेटिकल ऑपरेटर से प्लस हो गया, डिवाइड, यहाँ पे आपका डिवाइड हो गया, माइनस हो गया, मल्टीप्लाई हो गया और ये आपका पावर हो गया। ये सारी चीज आप यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मेरे साथ मेरे चैनल पे बने रहे। मैं एरे फार्मूला के ऐसे ही करीब 100-150 वीडियोज अपलोड करने वाला हूँ, हर दिन 3-4 वीडियो अपलोड करूंगा। तो आप मेरे चैनल पे बने रहें ताकि आप एरे को कंप्लीटली बेसिक टू एडवांस सीख सके, क्योंकि अभी तो हम बेसिक कंसेप्ट को फॉलो कर रहे हैं, लेकिन कुछ दिनों बाद हम एडवांस को भी फॉलो करेंगे धीरे धीरे, क्योंकि हमारे चैनल पे कुछ बिगिनर भी हैं तो कुछ एक्सपर्ट भी हैं, तो हमें सबके लिए मटेरियल अपलोड करना पड़ेगा। कोई डाउट हो, क्यूरी हो, क्वेश्चन हो तो आप मुझे मेरी फोन नंबर पे कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं। साथ में आप चाहते हैं मेरे साथ लाइव सीखना, क्योंकि रिकॉर्डिंग जो है वीडियो से सीखना थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है, तो आप चाहते हैं कि मेरे साथ लाइव सीखे तो मैं जूम के थ्रू आपको लाइव सिखाऊंगा, लेकिन पहले 3-4 डेमो लेके देख सकते हैं। तो डेमो क्लास का फॉर्म भरने के लिए मेरी वेबसाइट iptindia.com पे जाएं एंड डेमो क्लास का फॉर्म भर दें। साथ ही मेरे रिकॉर्डेड पेन ड्राइव को भी परचेज कर सकते हैं, तो मेरी वेबसाइट iptindia.com पे मेरी रिकॉर्डेड पेन ड्राइव भी, वीडियोज पेन ड्राइव भी मिल जाएगी। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स को शेयर कीजिए। Thank you.